नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। पहली बड़ी खबर की बात तो कोरोना का असर खत्म होते ही सरकार ने वापस ली ढील, बायोमेट्रिक हाजिरी अनिवार्य। कोरोना वायरस के आने के बाद संक्रमण को रोकने के लिए झारखंड सरकार ने बायोमेट्रिक हाजिरी पर रोक लगा दी थी। इसके बाद पिछले 2 साल से अधिकारियों कर्मचारियों की बायोमेट्रिक हाजिरी नहीं बनती थी। बहुत सारे अधिकारी कर्मचारी इसका बेजा लाभ उठा रहे थे। कार्यस्थल पर आने और जाने का टाइम गड़बड़ा गया था। अब जब कोरोना संक्रमण कम हो गया है तो राज्य सरकार ने ढील वापस ले ली है और फिर से बायोमेट्रिक हाजिरी को अनिवार्य कर दिया है। यह बहुत कर्मचारियों के लिए एक झटके के समान है। झारखंड सरकार के संयुक्त सचिव ने सरकारी अधिकारियों और कर्मचारियों को झटका दिया है। ड्यूटी के नाम पर हाजिरी बनाकर गायब रहने वाले अफसर और कर्मचारियों को अब अपनी मनमानी नहीं करने को मिलेगी। सरकार के संयुक्त सचिव ओम प्रकाश ने इस संबंध में राज्य के तमाम उपायुक्तों और सिविल सर्जन को निर्देश देकर तत्काल जो है बायोमेट्रिक अटेंडेंस शुरू करने का निर्देश दिया है। संयुक्त सचिव ने बताया कि कोरोना वायरस की तीसरी लहर के मद्देनजर बायोमेट्रिक अटेंडेंस को बंद कर दिया गया था, लेकिन अब संक्रमण की स्थिति काफी कम हो गई है। ऐसे में तत्काल निर्देश के बाद बायोमेट्रिक अटेंडेंस शुरू किया जाए। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड में अपराधियों की करतूत से गम में बदली होली, अरहर की फसल में लगा दी आग, बाल बाल बचा मकान। झारखंड के लातेहार जिले के गारू क्षेत्र में होली के दौरान अपराधियों ने उत्पात मचाया। अपराधियों ने थाना क्षेत्र के बकरी टोला चिरैया के सामाजिक कार्यकर्ता कृष्ण मोहन शुक्ला के 20 डिसमिल खेत में लगी अरहर की लहलहाती फसल में आग लगा दी। इससे अरहर की फसल जलकर खाक हो गई। थोड़ी और देर होती तो पूरा मकान जलकर राख हो जाता। होली की खुशियों के बीच गांव में अपराधियों की करतूत से सन्नाटा पसरा है। होली के दिन शनिवार को झारखंड में कई आपराधिक घटनाएं घटी। कई जगहों पर गोली चली तो कुछ लोगों की जान चली गई। कहीं कहीं दो समुदायों में तनाव रहा तो कहीं पत्थरबाजी हुई। इसी बीच लातेहार जिले के गारू थाना क्षेत्र में होली की खुशियां गम में बदल गई। अपराधियों ने खेत में लगी अरहर की फसल में आग लगा दी। इससे कई अन्य सामान भी जलकर जो है खाक हो गए हैं। थोड़ी सी भी लापरवाही बरती जाती तो बड़ा नुकसान हो सकता था। अगली बड़ी खबर की बात तो होली को लेकर दो गुटों में हुई झड़प, शांत कराने गई पुलिस टीम पर पत्थरबाजी, कई पुलिसकर्मी चोटीले। झारखंड के कोडरमा जिले के डोमचांच थाना क्षेत्र में होली में 2-3 जगहों पर जमकर विवाद हुआ। शनिवार सुबह जहां काराखुट में दो जगहों में विवाद को पुलिस प्रशासन की टीम ने किसी तरह शांत कराया, वहीं रात में बंगाई कला में दो गुटों के बीच हुए विवाद को शांत कराने गई पुलिस टीम पर हमला कर दिया गया। भीड़ ने जमकर पथराव किया, जिससे एसआई सहित कई जो है पुलिसकर्मी घायल हो गए। विवाद का कारण स्पष्ट नहीं हो सका है। पुलिस दो लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। जानकारी के अनुसार डोमचांच थाना क्षेत्र अंतर्गत जो बंगाई कला में शनिवार की रात दो गुटों में हुए विवाद में झड़प हो गई। इस दौरान दोनों गुटों में जमकर मारपीट हुई। इसके बाद घटनास्थल पर मामले को शांत कराने गई डोमचांच पुलिस पर पथराव किया गया, जिससे पुलिस के आधा दर्जन जवान गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। पुलिस के 3 वाहनों को बुरी तरह से क्षतिग्रस्त कर दिया। घटना की सूचना पाकर कोडरमा एसपी कुमार गौरव व डीएसपी घटनास्थल पर पहुंचे।
और मामले को शांत कराते हुए रात को पुलिस बल को तैनात कर दिया गया। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड में होली पर पसरा मातम, सड़क हादसे में बाइक सवार दो युवकों की मौत। झारखंड के सरायकेला खरसावां जिले में होली की खुशियां गम में बदल गई। सड़क हादसे में दो युवकों की मौत हो गई। इससे गांव में शोक की लहर है। सरायकेला खरसावां जिले के सरायकेला कंडरा मुख्य मार्ग पर शनिवार को फौजी ढाबा के पास सड़क दुर्घटना में दो युवकों की मौत हो गई। इन्हें अज्ञात वाहन द्वारा टक्कर मार दी गई थी। इससे घटनास्थल पर ही इनकी मौत हो गई। मृतकों की पहचान नावाडी गांव के राजू महतो 21 वर्षीय व राकेश महतो 22 वर्षीय के रूप में हुई है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। अगली बड़ी खबर की बात तो रामगढ़ में दामोदर नदी में नहाने के दौरान डूबा युवक, परिवार में पसरा मातम। झारखंड के रामगढ़ से बड़ी खबर आ रही है। होली के दिन यहां एक परिवार में तब मातम छा गया जब छोटे बेटे की नदी में डूबकर मौत हो गई। Bhurkunda river side Nehru park Domuhani colony निवासी जितेंद्र कुमार सिंह के 17 वर्षीय पुत्र शुभम सिंह की मौत दामोदर नदी में नहाने के दौरान डूबने से हो गई। इससे क्षेत्र में होली का पर्व मातम में बदल गया। घटना शनिवार की दोपहर 1 बजे की है। बाद में आनन फानन में लोगों ने नदी में डूबे शुभम को बाहर निकालकर आदर्श क्षेत्रीय चिकित्सालय गिद्दी लाया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। अगली बड़ी खबर की बात तो हजारीबाग में पथराव व हिंसक झड़प में 6 घायल। इचाक थाना क्षेत्र में दो समुदायों के बीच हिंसक झड़प में 6 लोग घायल हो गए हैं। उपद्रवियों ने एक दुकान को आग के हवाले कर दिया। इलाके में तनाव को देखते हुए एसपी समेत विभिन्न थानों की पुलिस घटनास्थल पर कैंप कर रही है। पूरे इलाके को पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया गया है। बताया जाता है कि जिले के इचाक बाजार दर्जी मोहल्ले में दो समुदायों के बीच पहले जमकर पथराव हुआ। देखते ही देखते विवाद इस कदर चढ़ गया कि पूरा इलाका अशांत हो गया। उपद्रवियों ने लोग की होली खराब कर दी। इस दौरान दोनों तरफ से जमकर पत्थरबाजी हुई, जिसमें दोनों समुदाय के आधा दर्जन युवक को गंभीर चोट आई है। उपद्रवियों ने एक फल की दुकान को आग के हवाले कर दिया। गरीब दुकानदार के जो है देखते ही देखते पूरी दुकान जलकर राख हो गई। कहा जा रहा है कि माहौल खराब करने के लिए उपद्रवियों ने जानबूझकर दुकान में आग लगाई है। मौके पर मौजूद लोगों ने बताया है कि यह घटना शनिवार देर रात की है। अगली बड़ी खबर की बात तो रांची, टाटा, बोकारो, धनबाद में 10वीं पास के लिए भर्तियां। रांची, टाटा, बोकारो, धनबाद समेत सभी जिलों में 10वीं पास के लिए भर्तियां होने वाली है। इसके लिए झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने अपने आधिकारिक पोर्टल पर नोटिस भी जारी किया है। साथ ही साथ युवाओं से आवेदन मांगे हैं। जो लोग यह नौकरी करना चाहते हैं वे ऑनलाइन के द्वारा आवेदन की प्रक्रिया को समय से पूरा करें। आबकारी कांस्टेबल के 583 पदों पर भर्ती निकली है। आबकारी कांस्टेबल की नौकरी करना चाहते हैं तो आपको किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से कम से कम 10वीं पास होना चाहिए। इन पदों पर उम्मीदवारों का चयन एग्जाम और शारीरिक योग्यता के अनुसार होगा। अधिक जानकारी के लिए आप नोटिस प्राप्त करें। आपको बता दें कि इन पदों पर ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 26 मार्च 2022 तक निर्धारित किया गया है। आप अधिक जानकारी के लिए और आवेदन करने के लिए www.jssc.nic.in पर जा सकते हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड का पहला मैच 26 मार्च को होगी असम के साथ।
आंध्र प्रदेश के कोकीनाडा में आयोजित 12वीं हॉकी इंडिया राष्ट्रीय जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप के लिए झारखंड की टीम रविवार को रवाना होगी। झारखंड का पहला मैच 26 मार्च को हॉकी असम के साथ होगा। इसके लिए 18 सदस्यीय जूनियर झारखंड महिला हॉकी टीम की घोषणा कर दी गई है। यह जानकारी हॉकी झारखंड के उपाध्यक्ष मनोज जो है कोनबेगी ने दी है। उन्होंने रविवार को बताया है कि इन खिलाड़ियों में जो है रश्मि होरो, रोपनी कुमारी उपकप्तान, काजल बाड़ा, अंकिता डुंगडुंग, दीप्ति कुल्लू कप्तान, किरण बाड़ा, महिमा टेटे, दीपिका सोरेन आदि शामिल हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में कुर्मी को कब मिलेगा आदिवासी का दर्जा, जानिए राजनीतिक गलियारे में क्या चल रही तैयारी। झारखंड की राजनीति में बहुत पकड़ रखने वाला कुर्मी समुदाय पड़ोसी पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में भी अच्छी संख्या में है। विशेषकर झारखंड की राजनीति को प्रभावित करने में सक्षम यह समुदाय कई वर्षों से अपने राज्य में खुद को आदिवासी का दर्जा पाने के लिए संघर्षरत है, लेकिन सरकार की ओर से अब तक इस दिशा में कोई पहल नजर नहीं आ रही है। पिछले दिनों जब केंद्र सरकार की ओर से भोक्ता और पुराना जाति को अनुसूचित जनजाति आदिवासी का दर्जा देने के लिए सदन में संविधान संशोधन बिल पेश किया गया था, तो इस कुर्मी समुदाय के बीच भी उम्मीद की किरण जागी थी, लेकिन यह देर तक प्रकाशमय नहीं रही। अब भी समुदाय के लोग आदिवासी का दर्जा पाने के लिए आंदोलनरत हैं। झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के जिन इलाकों में कुर्मी समुदाय के लोग रहते हैं, वहां इनको लोग महतो सरनेम से लोग पुकारते हैं। राजनीतिक नजरिए से देखा जाए तो यह समुदाय भाजपा और आजसू के साथ खड़े नजर आते हैं। यही वजह है कि भाजपा और आजसू जैसी पार्टियां के नेताओं ने पिछले दिनों राष्ट्रपति भवन पहुंचकर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को ज्ञापन देकर आदिवासी का दर्जा देने की मांग की थी। खुद आजसू पार्टी के सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी, भाजपा के सांसद विद्युत वरण महतो, पुरुलिया के सांसद ज्योतिर्मय सिंह महतो तथा गोमिया के विधायक लंबोदर महतो ने मुखर होकर आदिवासी का दर्जा देने की मांग की थी, लेकिन सत्ताधारी पार्टी के नेता होने के बावजूद इनकी आवाज़ उम्मीदों के मुताबिक मुखर नजर नहीं आई। राजनीतिक गलियारों में ऐसी चर्चा है कि एक बार फिर महतो समुदाय के सभी नेताओं की गोलबंदी जो है अंदर खाने हो रही है। इस मांग को लेकर झारखंड समेत तीनों राज्यों में मजबूत तरीके से आंदोलन चलाने की तैयारी हो रही है। आंदोलन से पहले तीनों राज्यों के कुर्मी नेताओं की जो बाकायदा बैठक भी होगी। हालांकि अभी तक इसकी विधिवत घोषणा नहीं की गई है। अगली बड़ी खबर की बात तो राशन कार्ड वाले ध्यान दे, इन 10 जिलों में एटीएम से मिलेगा राशन, सरकार लेने जा रही बड़ा फैसला। राशन कार्ड से जुड़ी बड़ी खबर है। सरकारी राशन दुकानों से अनाज का उठाव करने की तमाम झंझटों को खत्म करते हुए झारखंड सरकार पायलट आधार पर राज्य भर में 10 स्थानों पर एटीएम मशीनों से अनाज बांटेगी। अनाज एटीएम एक बहुवस्तु स्वचालित मशीन स्थापित करने के लिए मुख्यमंत्री hemant soren की सरकार एक महत्वाकांक्षी परियोजना पर काम कर रही है।
सरकार के इस कदम का उद्देश्य लाभार्थियों को खाद्य पदार्थों की निर्बाध डिलीवरी के लिए सार्वजनिक वितरण प्रणाली PDS का आधुनिकीकरण करना है, आपूर्ति श्रृंखला में जो है रिसाव की जांच करना है। यह कदम इस आदिवासी गढ़ के लिए महत्वपूर्ण है, जहां 3 करोड़ आबादी में से 65 लाख से अधिक राशन कार्ड धारक हैं। लाभार्थियों को राशन की जो है अनियमित डिलीवरी और यहां तक कि विभिन्न जो है मानव निर्मित बाधाओं के कारण भूख से मौत की खबरें आम हैं। राज्य के खाद्य नागरिक आपूर्ति और उपभोक्ता मामले के विभाग के निदेशक दिलीप तिर्की ने बताया है कि वे अनाज ATM की आपूर्ति, स्थापना, रखरखाव और संचालन के लिए एक एजेंसी की तलाश कर रहे हैं। हमने इस महीने की जो है शुरुआत में परियोजना के लिए रुचि की जो है अभिव्यक्ति जारी की है। इच्छुक पार्टियों से अपना प्रस्ताव भेजने की मांग की है। जो है बोली लगाने के लिए आवेदन करने की तारीख अब 23 मार्च तक बढ़ा दी गई है, क्योंकि पहले केवल एक पार्टी ने 12 मार्च तक रुचि दिखाई थी।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।